हेलो डिवाइन सोल्स, क्या आप एक ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में हैं? आइए इस वीडियो में उन सब बातों को जानें जिन्हें मैच करके आप ये कंफर्म कर सकते हैं कि आप अपने परफेक्ट डीएम या डीएफ के साथ में हैं। जब आप एक दूसरे से मिलते हैं तो आपको घर जैसा एहसास होगा। आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आप दोनों पहले भी एक दूसरे से मिल चुके हैं या एक दूसरे को जीवन भर से जानते हैं। आप पाते हैं कि अपने ट्विन फ्लेम से मिलने के बाद आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आने लगते हैं। जब आप अपने जीवन की कहानियाँ अपने डीएम या डीएफ को बताते हैं तो आप दोनों की पृष्ठभूमि और पालन पोषण में कई समानताएं सामने आती हैं, जैसे धार्मिक मान्यताएं, रहन सहन, बात विचार, बात करने का ढंग, आपके पसंद नापसंद, पारंपरिक पृष्ठभूमि, इनमें बहुत सी समानताएं होती हैं रियल ट्विन फ्लेम्स में। आप पाएंगे कि जिन क्षेत्रों में आप कमज़ोर हैं आपके ट्विन फ्लेम की ताकत है। आप दोनों की उम्र में अंतर हो सकता है। नॉर्मली डीएफ डीएम से कुछ वर्ष बड़ी होती हैं। उम्र के अंतर के बावजूद आप अपने जीवन साथी के साथ दृढ़ता से एकजुट महसूस करते हैं। आप एक दूसरे की भावनाओं को महसूस कर सकते हैं, भले ही आप शारीरिक रूप से एक साथ ना हों। जब आप अलग होते हैं तो आपको काम करने में कठिनाई होती है। अगर आप एक दूसरे को बिना शर्त प्यार करते हैं तो डेफिनेटली वो आपका रियल डीएम या डीएफ है। इस रिश्ते में आने के बाद आप लोगों को क्षमा करना सीखते हैं। नॉर्मली नेगेटिव क्वालिटीज़ या कुछ बर्डन से जहां एक तरफ लोग रिश्ता तोड़ देते हैं, अपने ट्विन फ्लेम से मिलने के बाद हम उन्हें क्षमा करना सीखते हैं। एक दूसरे की सीमाओं का परीक्षण करना, एक दूसरे की सीमाओं पर नज़र रखना इस रिश्ते का एक नियमित हिस्सा है। नॉर्मली ये ट्विन फ्लेम का जो रिश्ता है तब शुरू होता है जब आपने इसकी उम्मीद नहीं की थी कि कोई जीवन साथी के रूप में आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है। आप दोनों के बीच संबंध इतना मजबूत हो सकता है कि आप में से एक या दोनों इस रिश्ते से परेशान हो जाएं और रिश्ता ख़त्म करने की कोशिश करें, बट नहीं कर पाएंगे। आप या आपका ट्विन फ्लेम कई बार संबंध तोड़ने या अलग होने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप फिर से साथ आ जाते हैं।
उतार चढ़ाव रिश्ते का एक सामान्य हिस्सा है, पर इस रिश्ते में आप बहुत पैशनेट हो जाते हैं, जुनूनी हो जाते हैं और दर्द के बीच झूलते रहते हैं। जब आप दूसरे रिश्तों पर नज़र डालते हैं तो ये पाते हैं कि उनमें से कोई भी आपके ट्विन फ्लेम जीवन साथी के साथ रिश्ते की तुलना नहीं कर सकता। आप और आपका ट्विन फ्लेम एक दूसरे के विचारों और भावनाओं को लगभग मानसिक रूप से समझ सकते हैं। ट्विन फ्लेम रिश्ते में रहते समय जो इमोशनल अटैचमेंट होता है वो एक अलग लेवल का होता है। खुशी के वक्त आप बहुत आनंददायक महसूस करेंगे, लेकिन जब उनके साथ बुरा अनुभव होगा तो ये बहुत ही डेंजरस सा फील होता है, जिसे आप बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और इस रिश्ते से बाहर आने के लिए अपने सभी प्रयास करते हैं। आपके और आपके साथी के बीच इमोशनल अटैचमेंट का लेवल बहुत हाई होता है। जब आप और आपका ट्विन फ्लेम एक साथ आते हैं तो इमीडिएटली आपको एक फैमिलियरिटी, परिचय का एहसास होगा। जैसे लगेगा कि आप इन्हें बहुत पहले से जानते हैं या कुछ ना कुछ उनके अंदर जो आदतें होंगी वो आपको आकर्षित करेंगी, जिससे आप उनके और करीब जाने की कोशिश करेंगे, उनको जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये हैं कौन जिनके साथ मुझे इतना अपनापन महसूस हो रहा है, क्या कारण है, मैं क्यों इनकी तरफ इतना आकर्षित हो रहा हूँ या हो रही हूँ। इस विषय में जानने के लिए आप बहुत एक्साइटेड हो जाएंगे और उन पे तरह-तरह से रिसर्च करना शुरू कर देंगे। आप अपने साथी के साथ एक मैग्नेटिक जुड़ाव महसूस करते हैं, जैसे कि आप शारीरिक रूप से एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। ये रिश्ता बिल्कुल डिस्टॉर्टेड, उथल-पुथल से भरा हुआ, बहुत डिफ़िकल्ट, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न से भरा लगता है, क्योंकि आपको आगे बढ़ने और अपने उन पहलुओं का सामना करने की ये रिश्ता चुनौती देता है जिनके प्रति आप पहले अनकंफर्टेबल थे, अपनी गलतियों को अपना एक पर्सनालिटी का हिस्सा मानते थे। आपका ट्विन फ्लेम आपको बेहतर बनने और ईश्वर के नज़दीक जाने का चुनौती देता है। अपने ट्विन फ्लेम के साथ रहने की आपकी इच्छा एक मजबूरी की सीमा पर आ जाती है। ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में एक दूसरे के प्रति एक गहरा बंधन महसूस हो सकता है। जुड़ाव की प्रबल भावना, एक गहन संबंध और अपने ट्विन फ्लेम के लिए तड़प इस रिश्ते की सबसे बड़ी पहचान है। सभी परिस्थितियाँ विपरीत होने के बावजूद भी आप अपने ट्विन फ्लेम के साथ रहना स्वीकार करते हैं। यह रिश्ता बहुत गहरा और कभी-कभी उग्र रूप भी ले लेता है। आपका और आपके ट्विन फ्लेम का जीवन और लोगों के प्रति वही मानसिकता और दृष्टिकोण होता है। आप और आपका ट्विन फ्लेम दोनों अपने विकास पर ध्यान केंद्रित करते हैं। आप खुद को और अपने ट्विन फ्लेम को संतुलित करना सीख जाते हैं। आप अपने ट्विन फ्लेम से मिलने के बाद अपने रिश्ते पर गंभीरता से विचार और मनन करने लगते हैं। बहुत सारी असमानताएं, समस्याएं होने के बावजूद फिर से आप अपने ट्विन फ्लेम के साथ जुड़ जाते हैं। अगर ये सभी बातें आपके रिश्ते से मैच करती हैं तो आप खुद पर काम करें, अपने ट्विन फ्लेम को समझें, उनकी परिस्थितियों को समझें, उनका सहयोग करें। आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ट्विन फ्लेम के एक नए विषय के साथ।